फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि whatsapp का नोटिफिकेशन कैसे बंद करें। मतलब आपका whatsapp का कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि whatsapp का नोटिफिकेशन को कैसे बंद करें। तो सबसे पहले आपने करना कि आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। तो सेटिंग्स को यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं आप, या सेटिंग एप्लीकेशन से, या फिर आप यहाँ से भी देख सकते हैं कॉर्नर में आपको राइट साइड में सेटिंग का आइकन है, यहाँ से भी आप सेटिंग ओपन कर सकते हैं। तो सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपका कोई सा भी एंड्रॉइड फोन हो, आप बहुत ही आसानी तरीके से आप whatsapp का नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हैं। मैं आपको दो तरीका बताने वाला हूँ। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको ढूंढना है ऐप्स। देखिए यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। अगर आपको यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन नहीं दिखाई दे तो आपने करना क्या होगा, यहाँ पे आपको सेटिंग्स के सर्च में आपको ऐप्स सर्च कर लेना है, ठीक है। ऐप, ऐप सर्च करेंगे या फिर आप नोटिफिकेशन ऐप सर्च करेंगे वो भी आ जाएगा। आपने ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ऐप मैनेजमेंट। सिंपली आपने ऐप मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे व्हाट्सअप ढूंढ लेना, अगर आपको नहीं मिलेगा तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ढूंढ लेता हूँ व्हाट्सअप। अपने व्हाट्सअप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। तो वीडियो के लास्ट में एक और तरीका बताने वाला हूँ, इससे भी काफ़ी आसान तरीका है। तो फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा व्हाट्सअप वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट में लिखा हुआ है मैनेज नोटिफिकेशन। सिंपली आपने मैनेज नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सभी नोटिफिकेशन ऑन है व्हाट्सअप के। तो आपने ऑफ करने के लिए देखिए यहाँ पे फर्स्ट में लिखा हुआ अलाउ नोटिफिकेशन। सिंपली आपने इसको ऑफ को टर्न ऑफ कर लेना, मतलब आपको यहाँ से ऑफ कर लेना। जैसे ऑफ करेंगे देख सकते हैं अलाउ नोटिफिकेशन को जैसे ऑफ यहाँ पे किया तो यहाँ पे सारी नोटिफिकेशन व्हाट्सअप की ऑफ हो चुकी है। अब व्हाट्सअप से कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपको स्क्रीन पे नोटिफिकेशन बार में नहीं दिखेगा। तो चलिए मैं आपको लास्ट वाले तरीका बता देता हूँ। तो आपने करना क्या होगा, सेटिंग को मिनिमाइज कर लेना, व्हाट्सअप पे टैप करके रखना है, थ्री सेकंड तक टैप करके रखना है। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये वाला एरो दिखाई दे रहा होगा, राउंड है। सिंपली आपने जो लेफ्ट साइड में कॉर्नर में है सिंपली इस पे आपने क्लिक करेंगे और यहाँ आप पहुँच जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। Then आपको मैनेज नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, then आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। यहाँ से भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो I hope कि ये छोटी सी जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दे। तो अपना ख्याल रखना, चलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।